इस देव भूमी के ध्यान से मैं सदा धन्य हो जाता है है भाग्य मेरा सव भाग्य मेरा मैं तुम को शीष नवाता हूँ साथियों सामर्थ से भरी ये देव भूमी निस्चित रुप से आपके लिए निवेश के बहुत सारे द्वार खोलने जा रही आज भारत विकास भी और विरासत भी जिस मंत्र के साथ आगे बढ़ रहा है उत्तराकन उसका प्रखर उधाहर्ण है साथियों आप सभी बिजनेस की दुनिया के दिगज हैं और जो बिजनेस की दुनिया के लोग रहते हैं वो जड़ा अपने काम का स्वाट एनालिसिस करते हैं आपकी इक्तम कंपरी की ताकत क्या है कमजूरी क्या है अउसर क्या है चुनोतियां क्या है और आप उसका अकलन करकर क्या अपनी आगे की रणती बनाते हैं एक राष्ट के रुप में आज हम भारत को लेकर ऐसी ही स्वाट एनालिसिस करें तो क्या पूंते हैं हमें चारों तरफ एस्पिरेशन्स होप सेल्फ कॉन्फिडेंस इनोवेशन और अपर्चुनिटी ही देखेगी आपको आज देश में पॉलिसी डिवन गवनस देखेगी आपको आज पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए देश वासियों का मजबुत आगरत दिखेगा आकांशी भारत आज अस्थीरता नहीं चाहता वो स्थीर सरकार चाहता है हाल में हुई विदान सबाच चनाव में भी हमने देखा है और उत्राखन ने लोगों ने पहले करके दिखाया है जनता ने स्थीर और मजबुत सरकारों के लिए जनादेश दिया है जनता ने गुड गवर्नेंस के लिए वोट दिया गवर्नेंस के ट्रैक रिकोर्ड के आधार पर वोट दिया है आज भारत और भारतियों को दुनिया जिस उमीद और सम्मान से देख रही है और अभी सभी उद्योग जगत के लोगों इस बात का जिक्र भी किया हर भारतियों एक दाईत को इरके रूप में इसे ले रहा है हर देशवासी को लगता है कि विक्सीद भारत का निर्मान उसकी अपनी जिम्मेदारी है हर देशवासी की जिम्मेदारी है इसी आत्म विश्वास का प्रणाब है कि कोरोना महा संकट और उद्यों के संकट के बावजूद भारत इतनी तेजी से विक्सीद हो रहा है आपने देखा है कि कोरोना वैक्सिन हो या फिर एकोनोमी पॉलिसी भारत ने अपनी नीतिया अपने सामर्थ पर बरोसा किया उसी कारणाच भारत बाकी बड़ी अर्थववस्ताओं की तुलना में अलग ही लीग में दिता है राष्टियस्तर पर भारत की इस मजबूति का फाइदा उत्राखन समेट देश के हर राज को हो रहा है साथियों इन परिस्तितियों में उत्राखन इसलिए भी विशेश हो और स्वाबाविक हो जाता है क्योंकि यहां डबल इंजिन सरकार है उत्राखन में डबल इंजिन सरकार के डबल प्रयाव चारों परब दिख रहा है राज्य सरकार अपनी तरब से जमीनी सच्चाई को समझते विए यहां तेजी से काम कर रही है इसके अगावा भारत सरकार की योजनाओं हमारे वीजन को भी यहां की सरकार उतनी ही तेजी से जमीन पर उतारती है आप देखिए आज भारत सरकार 21 सदी के आधुनिक कनेक्टिविटी के इंफ्रसेक्टर पर उत्राखण में अभूत्पुर्वा इंवेस्ट्मेंट कर रही है केंद्र सरकार के इन प्रयासों के बीच राज्य सरकार भी छोटे शहरों और गावं कस्बों को जोडने के लिए पूरी शक्ति से काम कर रही है आज उत्राखण में गावं की सड़के हो या फिर चार राम महामार इन पर अभूत्पुर्वा गति से काम चल दा है वो दिन दूर नहीं जब दिल्ली देहरादून एक्स्प्रेस वे से दिल्ली और देहरादून की दूरी धाई गंटे होने वाली है देहरादून और पंतनगर के एरपोर्ट के विस्तार से एर कनेक्टिविटी शसक्त होगी यहां की सरकार हैली टेक्सी सेवाओं को राज्य के भीतर विस्तार दे रही है रिश्यकेश कर्ण प्रयाथ यह रेल लाइन से यहां की रेल कनेक्टिविटी ससक्त होने वाली आधुनी कनेक्टिविटी जीवन तो आसान बना ही रही है यह बिजनेस को भी आसान बना रही है इससे खेती हो या फिर टूरिजम हर सेक्टर के लिए नई संभावना एक खुल रही है logistics हो, storage हो, to travel और hospitality हो इसके लिए यहां नए रास्ते बन रहे हैं और यह हर नया रास्ता हर investor के लिए एक golden opportunity लेकर आया है साथियों, पहले की सरकारों की अप्रोच थी, कि जो हिलाके सीमा पर है उन्हें ऐसा रखा जाए, कि access कम से कम हो double engine सरकार ने इस सोच को भी बदला है हम सीमा वर्ती गाउं को लास्ट विलेज नहीं, बलकि देश के फस्ट विलेज के रुपे विश्षित करने में जुटे हमने inspirational district program चलाया, अब inspirational block program चला रहे हैं ऐसे गाउं, ऐसे छेत्र, जो विकास के हर पहलू में पीछे थे, उन्हें आगे लाया जा रहा है यानि हर investor के लिए उत्राखन में बहुत सारा ऐसा untapped potential है, जिसका आप जाजा से जाजा लाब उठा सकते हैं साथियों, double engine सरकार की प्रात्विक्ताओं का उत्राखन को कैसे double फायदा मिल रहा है इसका एक उधारण टूरिजम सेक्टर भी है, आज भारत को देखने के लिए भारतियों और विदेश्यों दोनों में अभूत परो उत्सा देखने को मिल रहा है हम पूरे देश में थीम बेस्ट टूरिजम सरकीट प्यार कर रहे हैं कोशिच यह है कि भारत के नेचर और हेरिटेज दोनों से ही दुनिया को परिचित कराये जाए इस अभ्यान में उत्राखन टूरिजम का एक ससक्त ब्रांड मनकर उभरने वाला है यहां नेचर कल्चर हेरिटेज सब कुछ है यहां योग अईर्वेट तीज एडवेंचर स्पॉर्ट हर प्रकार की संभावना है इनी संभावनाओं को एक्स्प्लोर कर रहा है और उन्हें अवसरों में बदलना यह आप जैसे साथ्वों की प्रात्मिक्ता जरूर होनी चाहिए और मैं तो यह कौर बात कहूंगा यहां जो लोग आए हैं उनको अच्छा लगे बुरा लगे लेकिन यहां कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनके माद्यम से उन तक तो मुझे बात पहुंचानी है लेकिन उनके माद्यम से उन तक भी पहुंचानी है जो यहां नहीं है खास करके देश के दन्ना सिठों को मैं कहना चाहता हूँ अमीर लोगों को कहना चाहता हूँ मिलियोनर, बिलियोनर से कहना चाहता हूँ हमारी हाँ माना जाता है, कहा जाता है जो शादी होती है ना वो जोड़े इश्वर बनाता है इश्वर ताय करता है जोड़ा, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, जोड़े जब इश्वर बना रहा है, तो जोड़ा अपने जीवन की यात्रा उस इश्वर के चनणों में आने के बजाएं, विदेश में जाकर के क्यों करता हैं? और मैं तो चाहता हूँ मेरे देश के नव जवानों को, मेकिन इंडिया जैसे हैं वैसे ही एक मूवमेंट चलना चाहिए, वेडिन इंडिया, शादी हिंदुस्तान में करो, यह दुनिया के देशों में शादी कर ले, यह हमारे सारे धन्ना सेट आजकल फैसन हो गई है, यहां कई लोग बैठे होंगे, अब नीचा देखते होंगे, और मैं तो चाहूंगा, आप कुछ इंवेस्टमेंट कर पाओ, न कर पाओ, छोड़ो, हो सकता है, सब लोग न करे, कम से कम, आने वाले पांच साल में, आपके परिवार की, एक डेस्टिनेशन शादी, उत्राघंड मे करिए, अगर एक साल में पांच हजार भी शादियां यहां होने लग जाए न, नया इंफ्रसेक्टर खड़ा हो जाएगा, दुनिया के लिए यह बहुत बड़ा वेडिंग डेस्टिनेशन मन जाएगा, भारत के पास इतनी ताकत हैं, मिलकर के पहे करें, कि यह करना हो जाए इतना सामुर्द हैं, साथियों, बदलते हुए समय में, आज भारत में भी परवर्तन की एक तेज हवा चल रही हैं, बीते दस वर सोग हैं, एक आकांख्शी भारत का निर्मान हुआ है, देश के एक बहुत बड़ी आबादी थी, जो भाव में थी, वन्चित थी, वो सुविदाओं से जुड़ी हैं, अब वो उन सारी मुसिबतों से निकल करके, सुविदाओं के साथ जुड़ रही हैं, नए अवसरों से जुड़ रही हैं, सरकार की कल्यानकारी योजनों की वज़़े से, पांच साल में, साड़े तेरह करोड से जादा लोग, गरीबी स से बहार आये हैं इन करोड़ों लोगों ने अर्थ व्यवस्ता को एक नई गती दी है कि आज भारत की भीतर कि कंजम्शन बेज एकोनॉमी कि तेजी से आगे बढ़ रही है एक तरफ आज नियो मिडल क्लास है जो गरीवी से बहार निकल चुका है जो नया नया गरीवी से बहार निकला है वो अपने जरुरतों पर ज्यादा खर्च करने लगा है दूसरी तरफ मिडल क्लास है जो अपनी आकांशों की पूर्ति पर अपनी पसंद की चीजों पर भी ज्यादा खर्ट कर रहा है इसलिए हमें भारत के मिडल क्लास की पोटेंशल को समझ रहा होगा उत्राखंड में समाथ की शक्ति भी आपके लिए बहुत बड़ा मार्केट तैयार कर रही है साथियों में आज उत्राखंड सरकार को हाउस अफ हिमाले ब्राण लॉंच करने के लिए बहुत-बहुत बदाई देता है यह उत्राखंड के लोकल उत्पादों को विदेशी बाजारों में स्थापित करने के लिए बहुत अभीनव प्रयास है यह हमारी वोकल फर लोकल और लोकल फर ग्लोबल की अवधारना को और मजबुत करता है इससे उत्राखंड के स्थानिय उत्पादों को विदेशी बाजारों में पहचान मिलेगी नया स्थान मिलेगा भारत के तो हर जीले हर ब्लॉक में ऐसे प्रोड़क्ट है जो लोकल है लेकिन उन में ग्लोबल बनने की संभावना है मैं अक्सर देखता हूं कि विदेशों में कई बार मिट्टी के बरतन को भी बहुत स्पेशल बनाकर प्रस्तूत किया जाता है यह मिट्टी के बरतन वहां बहुत महंगे दामों मिलते हैं भारत में तो हमारा विश्व करमा साथी ऐसे अनेक बहत्रणी प्रोड़क्ट्स पारंपारी क्लूप से बनाते हैं हमें स्थानिय उत्पादों के लिए इस तरह के महत्रों को भी समझना होगा और इनके लिए ग्लोबल मार्केट को एक्स्प्लोर करना होगा और इसलिए यह जो हाउस आप हमारे ब्रांड अब लेकर आये हैं उसे मुझे एक व्यक्तिक दुर्प से आनन्द का विश्व है मेरे लिए यहां बहुत कम लोग होंगे जिदुकों साथ मेरे एक संकल्प के विश्व में पता होगा क्योंकि यह संकल्प कुछ ऐसे मेरे होते हैं उसमें आपको सिधा बेनिफिट साथ न दिखता हो लेकिन उसमें ताकत बहुत बड़ी है मेरा एक संकल्प है आने वाले कुछ समय में मैं इस देश में दो करोड ग्रामिन महिलाओं को लगपती बनाने के लिए मैंने लगपती दीदी अभ्यान चलाया दो करोड लगपती दीदी बनाना हो सकता है कठीन काम होगा लेकिन मैंने मन में संकल्प बना लिया यह हाउस अभी माले जो ब्रांच बनती है ना तो मेरा जो दो करोड लगपती दीदाने बनाने का काम है वो तेजी से इसमें बढ़ जाएगा और इसलिए भी मैं दन्यवाद करते हूं साथियों आप भी एक बिजनेस के रुप में यहां के अलग अलग जीलों में ऐसे प्रोडक्स की पहचान करें हमारी बेहनों के सेल्फ हैल्फ गृुप्स हो एप्पी ओस हो उनके साथ मिलकर नई संभावनों को तलास करें यह लोकल को ग्लोबल बनाने के लिए एक पांट्रशिप हो सकती है साथियों इस बार लाल के लिए से मैंने कहा है कि विख्षित भारत के निर्मान के लिए नेस्टल करेक्टर राष्ट्रिय चरित्र को ससक्त करना होगा हम जो भी करें वो विश्व में स्रेश्ट हो हमारे स्टैंडर्ड दुनिया फॉलो करें हमारी मैनिफेक्टरिंग जीरो इफैक्ट जीरो डिफेक्ट के सिद्धांद पर हो एक्सपोर्ट ओरियेंटेड मैनिफेक्टरिंग कैसे बड़े हमें अब इस पर फोकस करना है केंद्र सरकार ने प्लाइज जैसा एक महत्वा कांशिया भ्यान चलाया है इसमें क्रिटिकल सेक्ट इसमें आप जैसे साथ्यों की भी बहुत बड़ी भूमी का है यह लोकल सप्लाइज चेन को हमारे MSME को मजबुत करने का समय है उस पर निवेश करने का समय है हमें भारत में ऐसी सप्लाइज चेन विक्सित करनी है कि हम दूसरे देशों पर कम से कम निर्भर हो हमें उस पुरानी मानसिक्ता से भी बहार आना है कि फलाज अगर कोई चीज कम मिमत में उपलब्द है तो वहीं से इंपॉर्ट कर दो इसका बहुत बड़ा नुकसान हमने जेला है आप सभी उद्यमियों को भारत में ही कैपेसिटी बिलिंग पर भी उतना ही जोड़ देना चाहिए जितना फोकस हमें एक्सपोर्ट को बढ़ाने पर करना है उतना ही अधिक बल इंपॉर्ट को घटाने पर भी देना है हम 15 लाग करोड रुपिय का पैट्रोलियम प्रोड़क्ट हर साल इंपॉर्ट करते हैं कोईला प्रधान देश होते हुए भी हम चार लाग करोड का कोईला हर साल इंपॉर्ट करते हैं पिछले दस वर्सों में देश देश में दलहन और तिलहन इसके इंपॉर्ट को कम करने के लिए अनेक प्रयास हुए हैं लेकिन आज भी देश को 15,000 करोड पे से ज़्यादा की दाले बाहर से इंपॉर्ट करनी पड़ रही हैं अगर भारत डाल के मामले में आत्मंदिर पर होगा तो यह पैसा देश के ही किसानों के पास जाएगा सात्यों आज हम नूट्रिशन के नाम पर और मैं तो देखता हूं किसी भी मिडल कर्थ फैमिली के यहां बोजन के लिए चले जाएए कि उसके डाइमन डाइनिंग टेबल पर भाती भाती की चीजे पकेट पड़े होते हैं विदेशों से आए हुए और वह पैकेज फूर का इतना फैशन बढ़ते हुए मैं देख रहा हूं जब कि हमारे देश और उस पर लिख दिया कि प्रोटीन रीच है खाना शुरू आयन रीच है खाना कोई इंक्वारी नहीं कर दबर लिखा है और बेडिन फलान देश हैं बाद मारो थप्पा अरे हमारे देश में मिलेट से लेकर दूसरे तमाम फूर है जो कहीं अधिक नुट्रिशिस हैं हमारे किसानों की मेहनत पानी में नहीं जानी चाहिए यहीं उत्राखन में ही ऐसे आयूस है जुड़े और गनाइक फल सब्जा जुड़े उत्पादों के लिए अनेर संभाव होना है एक किसानों और उदमियों दोनों के लिए नई संभावनाओं के द्वार खोल सकते हैं पैकेज फूर के मार्केट में भी हमारी छोटी कंपनियों को हमारे पूरस को ग्लोबल मार्केट तक पहुंचाने में मैं सह बताओ कि आप सभी को अपनी भूमी का निभानी चा भारत निवेशकों के लिए यह मैं समयता हूँ अभुत्पुर्व समय है अगले कुछ वर्षों में भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकोनोमी बनने जा रहा है और मैं देश स्वास्चियों को विश्वाद दिलाता हूँ कि मेरी तीसरी टम में देश दुनिया में पहले तीन में होके रहेगा स्थीर सरकार, सपोर्टिव पॉलिशी सिस्टिम, रिफॉर्म से ट्रांस्फॉर्म की मान सिक्ता और विश्षीद होने का आत्म इश्वाद ऐसा सहियोग पहली बार बना है इसलिए मैं कहता हूँ, यही समय है, सही समय है, यह भारत का समय है, मैं आपका आहवान करूंगा, उत्राखन के साथ चलकर, अपना भी विकास करिए, और उत्राखन के विकास में भी सहीयोग बागी जुरूर बनिए और मैं हमेशा कहता हूँ, हमारी यहां सालों से एक कलपा बनी हुई है, बोला जाता है, कि पहाड की जवानी और पहाड का पानी पहाड के काम नहीं आता है, पहाड की जवानी और पहाड का पानी पहाड के काम नहीं आता है, जवानी रोजी रोटी के लिए कहीं चली जाती है, पानी बह करके कहीं पहुँच जाता है, लेकिन मोदी ने ठान ली है, अब पहाड की जवानी पहाड के काम भी आएगी और पहाड का पानी भी पहाड के काम आएगा, इतनी सारी संभावनाय देख करके, मैं संकल्प ले सकता हूँ, कि हमारा देश हर कौने में सामर्त के साथ खड़ा हो सकता है, नई उर्जा के साथ खड़ा हो सकता है, और इसलिए मैं चाहूँगा, कि आप सभी साथ ही इस अवसर का अधिक्तम लाब उठाएं, नीतियों का फाइदा उठाईए, सरकार नीती बनाती है, ट्रांस्परेंट होती है, हरे के लिए खुली होती है, जिसमें दम हो, आजाए मैदान पर, फाइदा उठा लें, और मैं आपको गारंटी देता हूँ, जो बाते हम बताते हैं, उसके लिए हम डट करके खड़े भी रहते हैं, उसे पूरा भी करते हैं, आप सभी इस महत्वपुन अवसर पर आए हैं, उत्राखन का मुझ पर विशेश अधिकार है, और जैसे कईयों ने बताया, कि मेरे जीवन के एक पहलू को गर बनाने में, इस धर्ती का बहुत बड़ा योगदान है, अगर उसे कुछ लोटाने का अवसर मिलता है, तो उसका आनन्द भी कुछ और होता है, और इसलिए मैं आपको निमंतरित करता हूँ, आइए, इस पवीत्र धर्ती की चरण मासे पर दे करके, चल पड़िए, आपकी विकाहस यात्रा में कभी कोई रुकावट नहीं आएगी, इस भूमी के आशिरवाद है, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत सुबकामना है.